नमस्कार, citypostlive के विशेष पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं shrikant pratyush और मेरे साथ हैं बिहार के जाने माने bahubali नेता anant singh, जो लोकसभा चुनाव में ताल ठोक रहे हैं अभी से और पूरे देश में हंगामा मचा हुआ है। सबसे खास बात यह है कि anant singh लोकसभा चुनाव लड़ना चाहते हैं, यानी संसद पहुंचना चाहते हैं, और इसका ऐलान भी दिल्ली में जाकर उन्होंने किया। ये खास बात है। अनंत जी, आप लोकसभा के जरिए संसद में जाना चाहते हैं और उसका ऐलान भी दिल्ली में जाकर किया आपने, कोई खास मकसद पटना नहीं करके दिल्ली करना?
हम दिल्ली में बहन के इलाज करा रहे थे, दिल्ली में पत्रकार बोले तो जो हमारा इच्छा था, जो मन में वो बात हम बोले।
तो लोकसभा चुनाव, अ, तो आप पहले भी लड़ सकते थे, इसी बार क्यों, कोई खास बात?
जिनको साथ रहे हम चौदह साल तो कोई गति नहीं छोड़े। तक पहले भीतरे भीतरे तंग करते थे, अब मुंह से भी अकबक बोलना शुरू कर दिए, तो वो चीज़ हम बर्दाश्त हमको नहीं हुआ, तो हम हट गए पार्टी से।
मुंह से क्या अकबक बोलना शुरू कर दिया?
जब नीतीश जी भी गए तो कहते हैं कि कहाँ रहते हैं, तो हम बोले कि पटना में रहते हैं। तो फिर पूछते हैं कि घर उर भी जाते हैं कभी, हम कि जाते हैं कभी कहा। आपको विरोधी कहाँ रहता है, हम कि हम नहीं जानते हैं। तो क्षेत्र भी जाते हैं, हम कि क्षेत्र भी जाते हैं। फिर कहते हैं कि माल जाल भी रखते हैं, हम कि हाँ माल जाल भी रखते हैं। तो हाथ के कागज़ भी है, हम कि हाँ कागज़ भी है। ये चीज़ हमको अच्छा नहीं लगा। एक तो भीतरे भीतरे मैंने पैंतीस को चालीस को केस हमको यहाँ ला दे। कुल के केस जो होता है जांच तो होता है दो महीना पाँच महीना में, हमारे चौदह चौदह साल जांचे में रहता है। कहीं सिपाही से करा दिया, कहीं पुलिस से करा दिया, कहीं वहाँ से, कहीं वहाँ से। आ कुल केस जब हम जेल गए तो सब केस लद गया कि कुल जांच होके मैंने केस हो गया हमारा पर।
तो आपको लग रहा है कि आपको फंसा के रखना चाहती है सरकार?
हाँ हाँ, फंसा के। हम विधायक थे, लाइसेंस मांगने के लिए दस झोंक गए कि हमको एगो लाइसेंस दे दीजिए। आज जब हम पार्टी में आए थे तो कहते सरकार में हम नहीं है, कोई चीज़ कमी नहीं रहेगा, तो एगो लाइसेंस तक हमको नहीं दिए। और बाद नीरज नियर से lalan singh ले जाए या नीरज नियर से बोलवावें, राजबल्लभ नियर को हम नहीं रखेंगे, anant singh को नहीं रखेंगे, फलना को नहीं रखेंगे, चिल्ला, तो ये कुल सुन के हमको बर्दाश्त नहीं हुआ। हम कि बेकार जिंदगी जीना है, चल के बाद कुत्ता की जिंदगी नहीं जिएंगे।
आपको तो कह दिया कि, अ, टेरर ऑफ स्टेट है, मतलब आतंक है anant singh, कैसे उनको दे सकते हैं?
तो का, तो काहे टिकट दिया था? तीन तीन हो गए टिकट पर लड़े हैं। जहिया अपराधी थे तो या तो घर से लाकर टिकट दिए, जहिया लोग अपराधी कहते थे। आज जब चौदह साल से जनता की सेवा किए हैं तो अब उनका नज़र में अपराधी हुए हैं।
ये तो पॉलिटिक्स कैसा लगता है आपको कि आप जब आपके खिलाफ आपराधिक मामले थे तब आपको चुनाव में लाया गया, पार्टी में लाया गया, अब अब चुनाव लड़ रहे हैं, राजनीति कर रहे हैं, तो आपको, अ, अपराधी का काला क्यों?
तो रहे कि चौदह साल से हाथ जोड़ रहे हैं तब पैंतालीस केस हमरा पर हुआ।
तो अब हाथ नहीं जोड़ेंगे अब anant singh, अब हाथ नहीं जोड़ेंगे।
अब तो anant singh हाथे जोड़ेंगे, अब तो जनता का हमको हाथ जोड़ना है। वह तो कह रहे हैं चौदह साल जब हाथ जोड़ रहे हैं तो अपराधी हुए। जहिया ये लाइन में हम नहीं थे तो अपराधी नहीं थे, तीन तीन जो नीतीश जी टिकट दिए। हाँ, चौदह साल से जब जनता की सेवा में है तो अपराधी हो गए, तो पैंतालीस सौ केस हमरा पर हुआ।
तो lalan singh ने आपकी मदद नहीं की, उनकी मदद तो आप करते रहे।
हम तो कह रहे हैं कि दो गो मदद के नाम एगो बता दें, कोई anant singh ने किए हैं तो गाय खिलावेंगे। अभी भी जाके lalan singh नीतीश जी को हम गाय खिलावेंगे। एक काम के नाम बता दे, हम एक हजार बता देंगे कि हमारा साथ कजा कजा कैसे कैसे करके। lalan singh खुद बोलते हैं कि हम काटते हैं तो खून नहीं गिरता है, आप लोग काटते हैं तो खून गिरता है। हमारा आप लोग में यह अंतर है, अपने खुद हम लोग के बताते थे।
तो आपको लगता है काट लिया खून नहीं गिरा?
तो, तो कुल्ले देख रहा है, आप भी देख रहे हैं कि कोई गुनाहगार हम नहीं थे कि यहाँ थे, विधानसभा में थे, दिल्ली में थे, तो सगरों केस होते गया हमरा पर।
अब आपके हाथी घोड़ा पर भी सवाल उठाया जाने लगा है सरकार द्वारा।
हाँ, आप पूछते हैं माल जाल, जब सब दिन जानते हैं anant singh माल जाल में रहा है, हम ही दूध भेजते थे। अब हमरे पूछते हैं माल जाल, वे माल जाल वाला कुल माल जाल वाला हो गई है, हम माल जाल वाला, हमको माल जाल अब नहीं है कि माल जाल भी रखते हैं, हम यहाँ रखते हैं। ये चीज़ हमको अच्छा नहीं लगा। पहले गाड़ी रोड पर रोक दिया, पहले भीतर गाड़ी जाता था तो रोड पर हम उतर गए, कहा कि यहीं तक गाड़ी रहता है, वहाँ से उतर के गए पैदल जाके बैठे, फिर जैसे बोलाता है line by line, line by line बुलाए गए, तो यही भाषा से प्रयोग किए।
तो anant singh, अ, lalan singh के खिलाफ चुनाव मैदान में उतर रहे हैं, तो क्या उनका कोई चुनाव का मुद्दा भी होगा कि हमको फंसाया गया, हमको?
कोई मुद्दा नहीं होगा। जनता को हम हाथ जोड़ के वोट मांगेंगे, जनता जो उचित बुझेगा वो करेगा, नहीं कि हमको विश्वास है कि जमानत उनको नहीं बचेगा।
महागठबंधन से लड़ेंगे?
हाँ, महागठबंधन से लड़ेंगे,
क्योंकि महागठबंधन से सीट फाइनल हो गया।
उस बातचीत अभी किसी से नहीं हुआ। हम तो बहन के इलाज करा रहे हैं दिल्ली में, हाँ कल हम अबे के हैं सांझ के।
लेकिन सब जिंदाबाद, राहुल गांधी जिंदाबाद,
हाँ, कर रहा है जनता का अपना मन, जनता कोई मुंह नहीं रोकेगा।
मतलब महागठबंधन के समर्थक आपके साथ जुड़ गए हैं।
हाँ, टोटल जुड़ गए हैं। हमारा टिकट के फाइनल नहीं हुआ अभी तक, लेकिन फाइनल ककरो नहीं हुआ तो हमारा कैसे होगा। लेकिन जो पार्टी के लोग हैं वो कुल हमारा जिंदाबाद कर रहे हैं।
अच्छा अनंत जी, अब जब पता चला है कि आप ताल ठोक रहे हैं lalan singh के खिलाफ, तो अब सूरजभान सिंह का बयान आ गया है कि lalan singh के लिए वोट मांगेंगे वो लोग।
तब मांगेंगे तो हमको क्या दिक्कत है,
दो दुश्मन थे और आपस में दोस्त हो गए।
तो बड़ा बढ़िया बात है। तो हम भी तो दोस्त हैं, दुश्मन हो गए, ये सब तो होते रहता है।
कब निकलेंगे क्षेत्र में?
निकलेंगे हम चौदह तारीख के बाद।
खरमास मानते हैं आप?
हम खरमास मानते हैं।
आपका इष्ट देव कौन है, किसकी पूजा करते हैं?
पूजा हम नहीं करते, हम कर्म का पूजा करते हैं। हमारा कर्म पूजा है।
पूजा वूजा नहीं करते, लेकिन खरमास मानते हैं।
नहीं, जो नियम है तो मानेंगे,
तो अब पहले आप कहते थे कि लालू के चलते नीतीश कुमार को आपने छोड़ दिया, अब लालू से कोई परहेज नहीं।
नहीं कोई परहेज नहीं। जरा सब कुछ किए वो भी हमको वह गति किया, और जो कुछ नहीं किया तो वही ठीक है। लालू के साथ रहते लालू कोई गति हमको नहीं करता था, लेकिन साथ रहते ओकर बाद भी गति किए, तो जहाँ नहीं गति होता वहीं रहेंगे।
तो आप देख रहे हैं कि anant singh का कहना है कि लालू यादव के खिलाफ ये लड़ते रहे, लेकिन लालू यादव ने इनका कोई नुकसान नहीं किया। लेकिन नीतीश कुमार जिनके लिए इन्होंने सब कुछ किया, अब इनका आपराधिक रिकॉर्ड खंगाल रहे हैं, अब इनके हाथी पालन, घोड़ा पालन के शौक पर सवाल उठा रहे हैं, कानून का पाठ पढ़ा रहे हैं। आपको ये कार्यक्रम अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए, तभी anant singh जैसे बड़े नेताओं के साक्षात्कार आपको समय से मिल पाएंगे। नमस्कार।